हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी ठीक ठाक और कुशल मंगल होंगे। आज हम बात करेंगे राजस्थान की मृदाएं, राजस्थान की मृदाओं का वर्गीकरण। जो आपनो राजस्थान है इसमें कौन कौन सी माटी, कौन कौन सी मिट्टी कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, कौन कौन से जिलों में कौन सी मिट्टी फैली हुई है तथा उसमें कौन सी फसल हम उगा सकते हैं, ये सब कुछ आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा बेसिक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। देखो, agriculture में हम प्लांट पढ़ते हैं, पौधे पढ़ते हैं। ये कोई प्लांट है, पौधा है, इसको जरूरी क्या है? पोषक तत्व जरूरी है उगने के लिए, ग्रोथ के लिए, उत्पादन के लिए। अब पोषक तत्व कहाँ से मिलते हैं? तो तीन चीजें हैं जहां से पोषक तत्व मिलते हैं। एक तो है वायु है, इसके अलावा जल है और इसके अलावा मृदा है। मृदा का एक अहम रोल है, अहम भूमिका है और इसी मृदा के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। यहां से एक बेसिक क्वेश्चन आता है कि राजस्थान में कितने प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं, तो आपका आंसर होगा आठ प्रकार की मृदाएं पाई जाती है। कितने प्रकार की? आठ प्रकार की। जैसा कि आप यहां पर देखोगे, आप लिख लोगे राजस्थान की मृदाओं का वर्गीकरण आठ प्रकार से किया गया है। राजस्थान में आठ प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं। ये सबसे बेसिक क्वेश्चन है और एग्जाम में आता है। अब कौन कौन सी पाई जाती है, तो बिल्कुल सारे नाम आपको याद करवाऊंगा। सबसे पहले दो से पांच मिनट के अंदर अंदर मैं आपको इसका बेसिक ओवरव्यू दूंगा, मतलब इस मानचित्र के माध्यम से मैं आपको पूरे आठ नाम याद करवा दूंगा कि कौन कौन सी मृदा कहां पर पाई जाती हैं। उसके बाद में हम एक एक मृदा को इधर डिटेल में लिखेंगे और अच्छे तरीके से समझेंगे। तो बिल्कुल आपका सारा फोकस बोर्ड की तरफ होना चाहिए। चलिए देखते हैं। सबसे पहली मृदा आती है रेतीली मृदा। कौन सी मृदा आती है? रेतीली मृदा। अब आप एक बात बताओ, राजस्थान में रेत कहां पर पाई जाती है? बालू रेत सर्वाधिक कहां पर पाई जाती है? तो आपका आंसर होगा कि सर जैसलमेर में है, बाड़मेर में है, जोधपुर में है, बीकानेर में है, चूरू में है, नागौर में है, झुंझुनू में है। इसको हमने क्या बोला? रेतीली मृदा नाम दिया है। ये सबसे पहली मृदा है। अब कहां पर पाई जाएगी? मैंने अभी आपको बताया, जैसलमेर है, बीकानेर है, चूरू है, झुंझुनू है, नागौर है, जोधपुर है, बाड़मेर है। मतलब सात जिलों के अंदर रेतीली मृदा पाई जाती है। कैसे याद रखोगे? बहुत आसान है। देखो, आपने नाम सुना होगा रेगिस्तान के जहाज का। कौन है? कैमल है। कौन है? कैमल है। ऊंट है। ऊंट को क्या बोलते हैं? रेगिस्तान का जहाज बोलते हैं। अब रेगिस्तान में क्यों चलता है? क्योंकि एक तो वहां पानी की कमी है और ये सात दिन तक बिना पानी पिए रह सकता है, बिल्कुल रह सकता है। रेत में चल सकता है क्योंकि इसके पैर गद्दीदार होते हैं। अब ये कहां पर चलता है राजस्थान के अंदर बताओ? यहीं पर चलता है, इन्हीं क्षेत्रों में। जैसलमेर हो गया, बीकानेर हो गया, बाड़मेर हो गया, जोधपुर, नागौर, चूरू, झुंझुनू, इन्हीं क्षेत्रों में ऊंट चलते हैं। तो यहां पर कहने का मतलब है रेत पाई जाती है और इसीलिए इसको क्या बोला गया है? रेतीली मृदा बोला गया है। और जब तेज हवाएं चलती हैं तो रेत उड़ उड़ कर जाती है, टीले के टीले बन जाते हैं, इसको रेतीली मृदा बोला गया है। तो याद रखोगे कि सात जिलों के अंदर रेतीली मृदा पाई जाती है। मेरे साथ एक बार नाम बोलो, जैसलमेर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, बाड़मेर। यहां से एक बहुत आसान क्वेश्चन अभी आया था, जो राजस्थान कांस्टेबल का पेपर हुआ है उसके अंदर एक क्वेश्चन यहां से पूछा गया था कि राजस्थान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, और बहुत इजी क्वेश्चन था, जैसलमेर। तो बिल्कुल याद रखोगे, जैसलमेर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, बाड़मेर, इनमें कौन सी मृदा? रेतीली मृदा। अब देखो यहां आप देख पा रहे हो मैंने अलग ही बॉक्स बना दिया ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सको। एक बात बताओ आप मुझे, क्या इस बॉक्स से बड़ा कोई बॉक्स आपको नजर आ रहा है? जैसे मैंने छोटे छोटे बॉक्स बना रहे हैं, नहीं आ रहा है। कहने का मतलब है, ध्यान से समझना, कहने का मतलब है राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में फैली हुई मृदा कौन सी है? तो आपका आंसर आएगा कि सर रेतीली मृदा है। कौन सी मृदा है? रेतीली मृदा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ठीक है, अब रेतीली मृदा है। अब इसके अंदर एक और पॉइंट, इसमें लिख देना सर्वाधिक क्षेत्रफल, सर्वाधिक क्षेत्रफल अभी मैं आपको नोट करवाऊंगा वैसे। अब इसमें क्या है? बालू रेती रेत है, तो इसमें बालू का परसेंटेज कितना होता है? किसका? बालू रेत का परसेंटेज कितना होता है? तो 95 से लेकर 97 या कहीं किताबों में 90 से 95 भी मिलेगा, कंफ्यूज मत होना, इतना परसेंटेज होता है इसमें। अब मृत्तिका की बात करें कि मृत्तिका का परसेंटेज कितना होता है, क्ले का परसेंटेज कितना होता है, तो 5 टू 7 परसेंट इसमें क्ले होती है। एक बात बताओ, क्या ये फसल उत्पादन के लिए अच्छी है? नहीं है। क्यों अच्छी नहीं है? अगर आप इसमें पानी पिलाओगे ना तो पानी फटाक से नीचे चला जाएगा, मतलब ऊपर रुकेगा ही नहीं, तो पौधे कैसे उग पाएंगे। और यहां पर मृत्तिका जो खेती के लिए जरूरी है, इसकी मात्रा बहुत कम है, तो मतलब खेती के लिए अच्छी नहीं है। बालू की मात्रा 90 से पंचानवे परसेंट है, मृत्तिका की 5 से 7 परसेंट है, और राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में फैली हुई मृदा कौन सी है? रेतीली मृदा है। ये हमारी पहली मृदा हो गई। आगे बढ़ते हैं, सेकंड नंबर पे आती है भूरी रेतीली मृदा। अब कलर इसका भूरा होगा, देखो कैसे होगा, ये जो देख पा रहे हो आप अरावली पर्वत, अब ये जो जिले हैं इनमें कौन सी है? रेतीली है। अब जैसे धीरे धीरे अरावली की तरफ आती है तो इसका रंग कैसा होता है? ब्राउन कलर का होता है, और इसको क्या बोला गया? भूरी रेतीली मृदा बोला गया। अब कहां कहां पर पाई जाती है? तो देखो जैसे मैंने यहां पर बाड़मेर, जोधपुर, नागौर और झुंझुनू लिख रखा है। इसका मतलब ये नहीं है कि इनमें सिर्फ रेतीली मृदा है, मतलब इसका नीचे वाला जो हिस्सा है ना उसमें भी कौन सी मृदा है? भूरी रेतीली, मतलब रेत फैली हुई है, और यहां आके उसका रंग ब्राउन हो जाता है। अब कौन कौन से जिलों में भूरी रेतीली मृदा पाई जाती है? तो देखो इधर जालोर में है, सिरोही में है, पाली में है, सीकर में है, झुंझुनू के नीचे वाले क्षेत्र में, नागौर में, जोधपुर में, बाड़मेर में। इन जिलों में कौन सी मृदा पाई जाती है? तो भूरी रेतीली मृदा पाई जाती है, और इस मृदा की अपेक्षा यह थोड़ी सी उपजाऊ होती है।
ये थोड़ी सी उपजाऊ होती है क्योंकि रेत की मात्रा कम हो जाती है और मृतिका की मात्रा बढ़ती चली जाती है, तो इसकी अपेक्षा ये वाली उपजाऊ होती है। समझ में आया कि कौन कौन से जिलों में पाई जाएगी? सिरोही, जालोर, पाली, सीकर, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, बाड़मेर। ये कौन सी हो गई हमारे पास? भूरी रेतीली हो गई। एक एक मृदा को पढ़ेंगे हम, यहां पर लिखेंगे और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। मैं अभी आपको नाम याद करवाने की कोशिश कर रहा हूं। पहला नाम मेरे साथ बोलो, रेतीली मृदा। अब जस्ट इसके नीचे आप आओगे तो भूरी रेतीली मृदा, दो मृदाएं याद हो गई, बोलो मेरे साथ, दो मृदाएं आपको याद हो गई, एक तो रेतीली हो गई, दूसरी आपको भूरी रेतीली हो गई। आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर पे आते हैं, लाल पीली मृदा। अब रंग कैसा हो गया? लाल और पीला हो गया, लाल पीली मृदा। अब लाल पीला रंग मृदा में किसकी वजह से होता है? भाई लोहा अयस्क आ गए इसमें, या लोहा ऑक्साइड आ गए, या आप इसे बोल सकते हो लोहा कण की वजह से इसमें जो रंग है वो लाल पीला है। अब लाल पीली मृदा कहां कहां पर पाई जाती है? तो देखो इधर कहां कहां पर पाई जाएगी, भीलवाड़ा में है, उदयपुर में है, बांसवाड़ा में है, चित्तौड़गढ़ में है, अजमेर में है। इन जिलों में लाल पीली मृदा पाई जाती है। आप देख पा रहे हो ये अलग से मैंने इस तरीके से डॉट किया हुआ है इसको। इन जिलों के अंदर कौन सी लाल पीली मृदा है? एक बार देखो वापस, भीलवाड़ा है, चित्तौड़गढ़ है, उदयपुर है, बांसवाड़ा है, अजमेर है। इन जिलों में कौन सी लाल पीली मृदा पाई जाती है? अभी पढ़ेंगे, एक एक को पढ़ेंगे, बस आप थोड़ा सा समझते चले इसको। आगे बढ़ते हैं, खेती के लिए अच्छी मृदा है, खेती की जा सकती है, लेकिन कुछ ज्यादा अच्छी भी नहीं है, मतलब पानी वानी पिला के आराम से खेती की जा सकती है। अब कितनी मृदाएं याद हो गई आपको? तीन याद हो गई। मेरे साथ बोलो रेतीली, उसके बाद में रेतीली भूरी हो गई, तो हमने क्या बोल दिया? भूरी रेतीली। अब मृदा कैसी हो गई? लाल पीली हो गई। तो तीन मृदाएं आपको याद हो गई राजस्थान की। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ नंबर पे आएगी लाल पीली मृदा। सॉरी यहां पर हमने थोड़ा सा इसको गलत लिख दिया है। थर्ड नंबर पे जो है लाल पीली है, फोर्थ नंबर पे लिखो लाल लोमी मृदा करो, क्या करो? लाल लोमी, लाल लोमी मृदा। तो फोर्थ नंबर पे कौन सी आई हमारे पास? लाल लोमी मृदा आई। अब कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है? तो बहुत आसान है, देखो ये पाई जाती है चित्तौड़गढ़ के कुछ भाग में पाई जाती है, उदयपुर के भी कुछ भाग में पाई जाती है, बांसवाड़ा के कुछ भाग में पाई जाती है और डूंगरपुर के कुछ भाग में पाई जाती है। ये एरो बना रखे हैं ना मैंने, जहां जहां पर जिन जिन जिलों में ये एरो जा रहा है वहां वहां पर आपके लाल लोमी मृदा पाई जाती है। और इसमें जो लोहा ऑक्साइड है या लोहा कण है उनकी अधिकता की वजह से इसका रंग लाल होता है। तो ये कितनी मृदाएं याद कर लिया आपने? चार मृदाएं याद कर ली। मेरे साथ एक बार बोलो रेतीली। भाई जितनी बार बोलोगे ना उतनी बार याद होगा। एक तो ये होता है कि टीचर पढ़ा रहा है, पढ़ा दिया सब कुछ बढ़िया तरीके से, अब आपको याद नहीं हुआ या आपने याद नहीं किया तो फिर वो वीडियो लेक्चर हमारे लिए किसी काम का नहीं है। हमारा मेन मोटिव ये है कि जो भी हम पढ़े वो याद होना चाहिए, और याद करवाना कैसे करवाना है ये आप थोड़ा कोऑपरेट करो, ठीक है। सबसे पहली मृदा रेतीली मृदा हो गई, दूसरी भूरी रेतीली हो गई, उसके बाद रंग कैसा हुआ? लाल पीला हुआ, फिर लाल लोमी हो गई। बोलो चार मृदाएं याद हो गई आपको। आगे बढ़ते हैं, पांचवी मृदा की बात करते हैं, और पांचवी मृदा हमारे पास आती है, देखो दोमट या खच्चारी मृदा। कौन सी मृदा?
दोमट या खच्चारी मृदा। अब आपने एक पॉइंट पढ़ा होगा, आपके बारहवीं क्लास में एक चैप्टर है जिसके अंदर आपके सारी की सारी सीरियल्स हैं, मतलब अनाज वाली फसलें हैं, दलहनी फसलें हैं, तिलहनी फसलें हैं, और भी बहुत सारी फसलें हैं, चारे वाली हैं, रेशेदार हैं, मसाले वाली फसलें हैं। उनमें एक पॉइंट तो आपने जरूर नोट किया होगा या नोटिस किया होगा, उनमें लिखा था कि अधिकतर फसलों के लिए दोमट मृदा उपयुक्त होती है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि इन सभी मृदाओं में से सबसे अच्छी खेती के लिए कौन सी मृदा है, तो आपका आंसर होगा दोमट या खच्चारी मृदा है। क्या होगा? दोमट या खच्चारी मृदा है। अब कहां कहां पर पाई जाती है, तो देखो लवर में, लवर नहीं अलवर में, भरतपुर में, धौलपुर में, इसके अलावा सवाई माधोपुर में, इसके अलावा कोटा में और इसके अलावा टोंक में। ये जो गोला बना रखा है ना मैंने ऐसे इस तरीके से बादल की तरह करके, तो इन्हीं बादलों में पाई जाती है दोमट या खच्चारी मृदा। एक बार फिर से देखो, लवर में, सॉरी अलवर में, भरतपुर में, धौलपुर में, टोंक में, कोटा में और सवाई माधोपुर में, इनमें कौन सी मृदा पाई जाती है? दोमट या खच्चारी मृदा पाई जाती है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सिक्स नंबर पे, और सिक्स नंबर पे आती है काली मृदा, और ये पाई जाती है उदयपुर और कोटा डिवीजन के अंदर, मतलब उदयपुर और कोटा खंड के अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। कौन सी मृदा? काली मृदा। देखो यहां पर कोटा कहां पर, ये रहा, उदयपुर कहां पर, ये रहा। तो इन दोनों डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन सी? काली मृदा। और अभी JET 2020 के अंदर यहां से क्वेश्चन आया है कि सबसे ज्यादा जो दरारें होती है किस मृदा में होती है, मतलब पानी पिलाया और चार से पांच दिन के बाद ही पानी सूख जाएगा और दरारे दरारे होने लगेगी। बताओ किस मृदा की विशेषता है, तो आंसर आपका जाएगा काली मृदा। चलो एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन, अरे आपने पढ़ा होगा कि कपास के लिए सबसे अच्छी जो मिट्टी है वो कौन सी है? काली मिट्टी है। तो बिल्कुल क्वेश्चन आपके जो मैं बोल रहा हूं ना, इनके बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाने वाला, बस आप इन क्वेश्चनों को पकड़े और नोट करते हुए चले, ठीक है। तो काली मृदा दो जिलों में, उदयपुर और कोटा डिवीजन के अंदर पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, ये छह मृदाएं हमने पढ़ ली, सातवीं मृदा की बात करते हैं और सातवीं आती है लाल व काली मिश्रित। देखो नाम याद करते हुए चलना, भूलना मत। रेतीली, भूरी रेतीली, लाल पीली, फिर लाल लोमी, ठीक है। आगे हमने बात की दोमट या खच्चारी, ये आपको जरूर याद रहेगी क्योंकि खेती के लिए सबसे बेस्ट है। वैसे काली भी बढ़िया है, कपास के लिए काली बढ़िया है, मतलब सबसे फर्स्ट तो आपको दोमट याद रखना है। सेवेंथ नंबर पे हम बात करें लाल व काली, कहने का मतलब है इसमें क्या होता है, जो मालवा का पठार है और जो अरावली का जो भाग है, अरावली में तो लाल मृदा पाई जाती है और मालवा पठार में काली पाई जाती है, दोनों मिलकर किसका निर्माण करती है? लाल व काली मिश्रित मृदाओं का निर्माण करती है। कहां पर पाई जाती है? तो बहुत आसान है, देखो भीलवाड़ा में, उदयपुर में, चित्तौड़ में, डूंगरपुर में और बांसवाड़ा में। देखो यहां पर बांसवाड़ा हो गया, इधर से आपके डूंगरपुर हो गया, इधर से आपके भीलवाड़ा हो गया, इधर से चित्तौड़गढ़ हो गया, इधर से उदयपुर हो गया, इन जिलों में और डूंगरपुर में, इनमें कौन सी लाल व काली मिश्रित मृदाएं पाई जाती है। याद होगा आप लोगों को, सात मृदाएं हमने याद कर ली। आगे बढ़ते हैं, आठवें नंबर की मृदा आती है भूरी रेतीली खच्चारी मृदा। बताओ कौन से जिले बचे? सर सारा कवर हो गया, बस श्री गंगानगर है, हनुमानगढ़ है, इसके अलावा भूरी रेतीली मृदा कुछ कुछ भागों में, लवर में, भरतपुर में और धौलपुर में भी पाई जाती है। तो ये बेसिक बेसिक ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है कि राजस्थान में आठ प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं। आठ प्रकार की मृदाओं के नाम याद करो। कैसे याद करोगे? जस्ट मैंने बताया, चार मृदा इधर लिखो, चार मृदा उधर लिखो, रेतीली, भूरी, लाल पीली और लाल लोमी। इसके बाद में भूरी रेतीली, दोमट और खच्चारी, काली और लाल। आप जरूरी नहीं है नंबर से याद करो, बस आपको याद होना चाहिए और थोड़ा थोड़ा आपके माइंड में ये मानचित्र होना चाहिए हमेशा हमेशा के लिए, तभी आपका क्वेश्चन सही हो पाएगा। जैसे माइंड में बना हुआ है कि हाँ इधर वाला जो है एरिया है रेगिस्तान वाला, इसमें रेतीली पाई जाती है, जस्ट इसके नीचे भूरी रेतीली पाई जाती है, इधर कोटा और उदयपुर में काली मृदा पाई जाती है, थोड़ा थोड़ा कौन सी मृदा पाई जाती है, दोमट व खच्चारी मृदा भी पाई जाती है। इस तरीके से तो ये मानचित्र आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो या आप इसका फोटो ले लो या आप खुद डायग्राम बना लो। फिर आगे बढ़ते हैं, एक एक मृदा को मैं आपको यहां पर बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं। सबसे पहले हेडिंग डाल लो और अब आप अपना रजिस्टर और पेन लेकर बैठे, क्योंकि मैं आपको नोट करवाने वाला हूं। ऐसे बोल के नहीं, यहां पर लिखवाऊंगा ताकि आप लिख सके उसको अच्छे तरीके से। तो सबसे पहली मृदा डाल लो आप, रेतीली मृदा। अभी इस मानचित्र को नहीं मिटाएंगे हम, इस मानचित्र से और ज्यादा आपको याद होगा। यहां से लिखे, यहां तक दिखाई दे रहा है आप लोगों को, यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा, I hope नहीं दिखाई दे रहा, थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं एरो को, यहां पर बिल्कुल यहां पर आपको दिखाई दे रहा है, तो यहीं से हेडिंग डाल लो और इंग्लिश में भी नाम याद करना। सबसे पहली मृदा कौन सी आएगी? बोलो रेतीली मृदा आएगी। कौन सी मृदा आएगी? रेतीली मृदा। रेतीली मृदा इसको बोलते हैं सैंडी, सैंडी soil. कौन सी soil बोलते हैं बाल? बोलते सैंडी, सैंडी soil. कौन सी soil बोलते हैं बाल को? सैंडी soil बोलते हैं। तो बिल्कुल लिखते हुए चलो सैंडी soil. अब एक बात बताओ कहां पर पाई जाएगी? तो आपका आंसर होगा कि सर यह पाई जाती है इन जिलों में। जिलों के नाम लिख लो भाई, जैसलमेर में पाई जाती है, जैसलमेर है, इसके अलावा लिखते हुए चलो बाड़मेर है, बाड़मेर है, जोधपुर है, जोधपुर है, इसके अलावा आपके बीकानेर हैं, बिल्कुल है बीकानेर, इसके अलावा हमारे पास चूरू है, इसके अलावा हमारे पास झुनझुनू है, झुनझुनू, इसके अलावा हमारे पास नागौर है। बस बहुत हो गया, ये हो गए सात जिले, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, नागौर। इन जिलों में रेतीली मृदा पाई जाती है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अब स्टार लगा लेना जितने आपके पास हो, और इन दो स्टार के अंदर लिखना कि राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में फैली हुई है। बोलो फैली हुई है या नहीं फैली हुई? तो लिखो राजस्थान में, राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में, सर्वाधिक क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल में फैली हुई है। बिल्कुल यह बात भी सही है, फैली हुई है। ठीक है, याद रखोगे। आगे बढ़ते हैं, दो और स्टार लगा लो। दो किस लिए लगाएंगे? आपको बताया था मैंने, मैंने आपको इसमें बताया था कि इसमें जो बालू मृदा है, कौन सी मृदा है? बालू मृदा। इसका प्रतिशत कितना है? इसका प्रतिशत है नब्बे से लेकर पंचानवे प्रतिशत। तथा इसमें, तथा इसमें मृत्तिका का प्रतिशत किसका? मृत्तिका का प्रतिशत कितना है? पांच से सात परसेंट है। बस यही वो पॉइंट है जहां से आपका क्वेश्चन बनता है इस मृदा में। तो इन पॉइंट को अच्छे से याद रखो। इनमें खेती नहीं की जा सकती, रीजन क्या है? क्योंकि रेत ही रेत है, पानी जैसे ही पिलाओगे नीचे चला जाएगा, मतलब पानी फटाक से नीचे चला जाता है, जमीन में नमी नहीं बनी रहती है, जिसकी वजह से पौधे नहीं उग पाते हैं, इनमें झाड़ियां वगैरह उगती हैं। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा अच्छे तरीके से। आगे बढ़ते हैं, इसमें एक और पॉइंट लिख लेना जो मैं आपको बता रहा हूं, मतलब पानी नीचे चला जाता है, नमी नहीं रहती, इसको बोलते हैं पारगम्यता ज्यादा पाई जाती है इसमें, पार, पारगम्यता, पारगम्यता मतलब पानी जल्दी से नीचे चला जाता है। ये हमारी हो गई रेतीली मृदा। आगे बढ़ते हैं, मैं इसको रफ कर देता हूं और दूसरी मृदा की बात करते हैं। अब दूसरी मृदा कौन सी आती है? तो दूसरी मृदा हमारे पास बोलो कौन सी आएगी, नाम याद करवाए ना मैंने आपको, इसीलिए नाम याद करवाए ताकि आप अच्छे से याद कर सको। दूसरे नंबर पे हमारे पास जो मृदा आएगी वो आएगी भूरी, कौन सी? भूरी रेतीली, रेतीली मृदा। अब भूरी रेतीली मृदा को बोलो इंग्लिश में क्या बोलोगे? उसको हम क्या बोल रहे थे? सैंडी soil बोल रहे थे। ये क्या हो गई? भूरी हो गई, तो ब्राउन कर देंगे भाई, क्या कर देंगे? ब्राउन। तो लिखो brown sandy, brown sandy soil. बात समझ में आ रही है आप सभी को? बिल्कुल समझते हुए चले। अब कहां कहां पर पाई जाती है? आपको पता है कि सर जालोर में है, सिरोही में है, पाली में है, सीकर में है, कुछ भाग झुंझुनू, कुछ भाग नागौर, कुछ भाग जोधपुर, कुछ भाग बाड़मेर। तो लिखते हैं कि कहां कहां पर पाई जाती है। मेरे साथ आप इनको नोट करते हुए चलना। ये मृदाएं आपके पाई जाती हैं बाड़मेर, जालोर, बाड़मेर, जालोर, बाड़मेर, जालोर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली, सिरोही, पाली, सिरोही, पाली, सीकर, सीकर। इसके अलावा ये मृदाएं आपके पाई जाती है नागौर झुंझुनू में, क्योंकि नागौर और झुंझुनू का जो नीचे वाला क्षेत्र है उसमें, नागौर, नागौर और झुंझुनू में, झुंझुनू में ये मृदाएं पाई जाती हैं, मृदाएं पाई जाती है। पूरा लिख लेना आप इस तरीके से। तो अब तक हमने क्या देखा, भूरी रेतीली मृदा बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली, सीकर, नागौर, झुंझुनू में मृदाएं पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, एक और स्टार, अरावली पर्वत में, अरावली पर्वत में करीबन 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 36,500 वर्ग किलोमीटर में यही मृदा फैली हुई है। तो लिख लो 36,500 वर्ग किलोमीटर में फैली है। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? आगे देखते हैं। एक बात बताओ, मैंने एक पॉइंट बोला था कि भूरी रेतीली मृदा रेतीली मृदा की अपेक्षा उपजाऊ है, तो बिल्कुल लिखो इस पॉइंट को, भूरी रेतीली मृदा, भूरी रेतीली, रेतीली मृदा किसकी अपेक्षा, भूरी रेतीली मृदा रेतीली, रेतीली मृदा की अपेक्षा, रेतीली मृदा की अपेक्षा, अपेक्षा अधिक उपजाऊ होती हैं, अधिक उपजाऊ, उपजाऊ होती हैं। भाई नोट करते हुए चलना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे के सारे। आगे देखते हैं, इस मृदा में फास्फोरस तल अधिक पाया जाता है। जैसे आप नीचे जाओगे तो फास्फोरस ज्यादा पाया जाता है, तो लिख लेना इसमें, इस मृदा में, इस मृदा में फास्फोरस, फास्फोरस तल पाया जाता है, तल पाया जाता है, तल पाया जाता है। तो बिल्कुल ये हमारी कौन सी मृदा हो गई, ये दूसरे नंबर की हो गई। सबसे पहले हमने देखा रेतीली मृदा, डिस्ट्रिक्ट बोलो बीकानेर, चूरू, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर। उसके बाद दूसरी मृदा हमने देखी है भूरी रेतीली मृदा, और भूरी रेतीली मृदा जस्ट इसके नीचे ये देख पा रहे हो आप, इस तरीके से सीकर है, पाली है, सिरोही है, जालोर है, बाड़मेर है, नागौर है, झुंझुनू, इनका कुछ क्षेत्र इस तरीके से आप इसको डिनोट कर लेना ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ सके। इनके कुछ भागों में, कुछ भागों में यह मृदा पाई जाती है। और कितने एरिया में पाई जाती है, तो 36,500 किलोमीटर अरावली में यही मृदा फैली हुई है। सॉरी, आगे बढ़ते हैं, ये दो मृदाएं हमारी हो गई। थर्ड नंबर की डाल लो, कौन सी, लाल पीली मृदा। अब रंग कैसा हो गया, लाल और पीला हो गया, लाल और पीली मृदा। तो हेडिंग डालो लाल और पीली मृदा। ये थर्ड नंबर की मृदा है हमारी। कितने नंबर की है भाई, थर्ड नंबर की मृदा है, लाल पीली मृदा। तो थर्ड नंबर पे डाल लो लाल पीली मृदा। बोलो कौन सी मृदा डालोगे, ये रही लाल कौन सी भाई? लाल और पीली मृदा। बताओ इंग्लिश नेम क्या होगा? बहुत आसान है, लाल मानी रेड, पीली मानी येलो, लाल पीली soil. ठीक है, बात समझ में आ रही है आप लोगों को? लाल पीली मृदा। एक बात बताओ कहां पर पाई जाएगी? सर बहुत आसान है, आपने डायग्राम पहले ही बना रखा है, सब कुछ दिख रहा है हमें, तो बोलो ना भाई लाल पीली मृदा कहां पर है? देखो ये डॉट डॉट में है, उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, सिरोही और अजमेर जिलों में यह मृदा पाई जाती है। तो देरी किस बात की, नोट करो कहां कहां पर पाई जाती है, लिख लो भाई लिख लो। उदयपुर में पाई जाती है, भीलवाड़ा में पाई जाती है, भीलवाड़ा में पाई जाती है। इसके अलावा देखो भीलवाड़ा हो गया, चित्तौड़गढ़ हो गया, चित्तौड़, चित्तौड़गढ़, गढ़ गढ़ चित्तौड़ का, बाकी सब गढ़ैया, कहावत सुनी है ना आपने, वो गढ़ यहीं पर है चित्तौड़गढ़ में। गढ़ गढ़ चित्तौड़ का, बाकी सब गढ़ैया, ताल ताल भोपाल का, बाकी सब तलैया। ठीक है, ये कहावतें याद रखना। उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, इसके अलावा अजमेर हो गया, कौन हो गया? अजमेर बोर्ड राजस्थान से याद रखोगे, ठीक है। इसके अलावा आपके पास बांसवाड़ा, बांसवाड़ा लिखो भाई, बांसवाड़ा, बांसवाड़ा, कौन सा वाड़ा? बांसवाड़ा लिखोगे। और सिरोही के कुछ भागों में भी पाई जाती है सिरोही, सिरोही। तो इन जिलों में कौन सी मृदा पाई जाती है? बोलो लाल पीली मृदा पाई जाती है। अब एक बात बताऊं आपको काम की, यहां पर काम की बात यह है कि यहां पर कैल्शियम कार्बोनेट और चूने की मात्रा अधिक पाई जाती है, जिसकी वजह से मृदा बताओ उपजाऊ होगी या कम उपजाऊ होगी? तो कम उपजाऊ होती है। तो लिखना यह मृदा कम उपजाऊ होती है, क्या लिखोगे? यह मृदा, यह मृदा कम उपजाऊ, उपजाऊ होती है। कारण क्या है? क्योंकि इसमें क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री व चूने की मात्रा, व चूने की मात्रा अधिक पाई जाती है, अधिक, अधिक पाई जाती है। तो ये हो गई हमारी कौन सी मृदा? ये हो गई लाल पीली मृदा। देखो बहुत आसान है, राजस्थान की मृदाओं को याद करना बहुत आसान है। बस आप एक बार ये डायग्राम बनाओ, इसमें डिनोट कर दो कि कहां कहां पर कौन सी मृदा पाई जाती है। जैसे मैंने कर दिया ना यहां पर डॉट डॉट, मतलब समझो सिरोही, उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और अजमेर जिलों में कौन सी लाल पीली मृदा। I hope आपको समझ में आया होगा। अब लाल रंग किसके वजह से होता है? तो लिख लेना, लाल रंग होता है इसमें लोहा ऑक्साइड की वजह से, लोहा ऑक्साइड की वजह से इसका लाल पीला रंग होता है। आगे बढ़ते हैं, ये हमारी तीन मृदाएं हो गई। आप या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो या आप इनको नोट करते हुए चले।
जैसे कई बार ऐसा होता है आप नोट नहीं कर पाए, मैंने रफ कर दिया है, तो आप उस कंडीशन में क्या करोगे, वीडियो को पॉज करो और आप इनको नोट कर लो, ठीक है। ये सबसे बेस्ट मेथड है, क्योंकि आप खुद के हाथों से नोट्स बनाओगे ना वो बेटर होगा, वो ज्यादा याद होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ नंबर की मृदा की बात करते हैं। तो भाई अगली मृदा हमारे पास आती है फोर्थ नंबर पे, और कौन सी मृदा आती है बोलो, लाल लोमी मृदा आती है। लाल लोमी, लाल लोमी मृदा क्या बोलेंगे इंग्लिश में, बहुत आसान है, red loamy, red loamy soil हम इसको इंग्लिश में बोलेंगे। अब आप मुझे बताओ कहां पर पाई जाती है, तो सर बहुत आसान है क्योंकि आपने एरो पहले ही लगा रखे। कहां पे है, चित्तौड़गढ़ में है, डूंगरपुर में है, ठीक है, उदयपुर में है, बांसवाड़ा में है, चार जिलों के कुछ भागों में, ठीक है ना, कुछ कुछ भागों में जो इनसे लगे हुए हैं। तो बिल्कुल लिखो, पहले चित्तौड़गढ़ लिखो, इसके बाद लिखो उदयपुर, इसके बाद लिखो बांसवाड़ा, नीचे नीचे देखो भाई बांसवाड़ा, इसके बाद आप क्या लिखोगे, इसके बाद आप लिखोगे उदयपुर हो गया हमारा, चित्तौड़गढ़ हो गया, भीलवाड़ा, और लिखोगे आप भीलवाड़ा। इन जिलों में यह मृदा पाई जाती है, लाल लोमी soil. विशेषता क्या है इसकी, देखो विशेषता यही है, लाल लोमी, जो लाल रंग है, लाल रंग इसमें क्या है, लोहे के कण, किसके कण, लोहे कण या लोहा कण अधिक पाए जाते हैं। अब लोहा कण अधिक पाए जा रहे हैं तो इनका क्या मतलब है, इनका भी मतलब है यहां पर देखो लोहा कण अधिक हैं तो बरसात होने के बाद, जब बरसात का मौसम आता है और बरसात होने के बाद अधिक समय तक इन मृदाओं में नमी बनी रहती है। क्या बनी रहती है, नमी बनी रहती है। तो आराम से इनमें खेती की जा सकती है। क्या की जा सकती है, खेती की जा सकती है। इसके अलावा देखो इसमें चूना हो गया, इसके अलावा इसमें फास्फोरस हो गया, इसके अलावा बोलो इसमें कौन, पोटास हो गया। बोलो कमी या अधिकता, तो कमी पाई जाती है, नीचे एरो का मतलब है कमी, इनकी कमी पाई जाती है। तो आराम से इस मृदा में कपास आदि की खेती की जा सकती है, आराम से मृदा को सुधार के, ठीक है। तो आप इस मृदा में क्या याद रखोगे, लाल लोमी मृदा में चित्तौड़गढ़, उदयपुर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा में यह मृदा पाई जाती है। रंग लाल होता है क्योंकि लोहा कण ज्यादा पाए जाते हैं और लोहा कण ज्यादा पाए जाते हैं जिसकी वजह से बरसात होने के बाद नमी अधिक समय तक बनी रहती है तथा इस मृदा में चूना, पोटास और फास्फोरस की कमी पाई जाती है। I hope आपको याद हो गया होगा, आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें। तो भाई आगे बढ़ते हैं। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, बहुत समझदार हो आप, फटाफट जल्दी से। अगर स्क्रीनशॉट नहीं आता है ऐप के अंदर तो आप यार पॉज करके आप इनको नोट कर ले, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब बताओ कितनी मृदा याद होगी, चार याद हो गई, रेतीली हो गई, भूरी हो गई, लाल हो गई, लाल लोमी हो गई। अब कौन सी आएगी, दोमट या कच्चारी मृदा आएगी। तो हेडिंग डालो भाई बाल को, पांचवें नंबर पे कौन सी, दोमट, कौन सी, दोमट या कच्छारी या कच्छारी मृदा। एक बात बताओ, ट्वेल्थ।
क्षारी मृदा। एक बात बताओ, ट्वेल्थ में पढ़ा था ना कि दोमट मृदा सभी फसलों के लिए अच्छी होती है, इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश में आप इसको लिखोगे लोमी soil. कौन सी soil लिखोगे? लोमी soil लिखोगे, लोमी soil. कहां कहां पर पाई जाती है? तो बहुत आसान है, बहुत आसान कैसे है? देखो ये पाई जाती है अलवर में, वो गोले याद करो जो मैंने बना रखे हैं, लवर है, भरतपुर है, भरतपुर है, धौलपुर है, क्या है? धौलपुर है। इसके अलावा टोंक के ऊपर भी गोला है भाई, तो टोंक लगाओ, टोंक है, और कौन है? टोंक के अलावा और कौन है? देखो टोंक हो गया। इसके अलावा कोटा और सवाई माधोपुर में भी पाई जाती है, ठीक है ना, किसमें? कोटा व सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर में भी पाई जाती है। तो इन जिलों के अंदर कौन सी मृदा पाई जाती है? दोमट या खच्चारी मृदा। अब कहानी याद रखना, कृषि के लिए सबसे अच्छी मृदा कौन सी है? दोमट मृदा है। तो लिखो यहां पर, कृषि के लिए अच्छी मृदा है, कृषि के लिए अच्छी मृदा है, अच्छी मृदा है। इसमें सभी फसलें आसानी से उगाई जा सकती हैं। इसमें सभी, इसमें सभी फसलें, सभी फसलें आसानी, आसानी से उगाई, उगाई जा सकती हैं। तो बस इतना ही इसका इंपॉर्टेंस है। क्या इंपॉर्टेंस है? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, टोंक, कोटा, सवाई माधोपुर में पाई जाती है। कृषि के लिए अच्छी मृदा है, इसमें सभी फसलों को आसानी से उगाया जा सकता है। तो ये हो गई हमारे पांचवें नंबर की मृदा। कौन सी मृदा हो गई? पांचवें नंबर की। अगली हेडिंग डालो काली मृदा। कौन सी मृदा? काली मृदा। काली मृदा काले रंग की होगी। कैसी होगी भाई? काले रंग की होगी। तो बिल्कुल हेडिंग डाल लीजिए आप सिक्स नंबर पे। कौन से नंबर पे? सिक्स नंबर पे डालो। ये रहा हमारा सिक्स और लिखो काली मृदा। अब बताओ रे भाई इसको क्या बोलेंगे इंग्लिश में? इसको बोलेंगे इंग्लिश में ब्लैक soil. क्या बोलेंगे? Black soil. तो सबसे पहला क्वेश्चन, रंग कैसा हो गया? काला हो गया। कैसा हो गया? काला हो गया, ठीक है। इसके अलावा और इंपॉर्टेंस, किस खेती के लिए सबसे उपयुक्त है? तो खेती इसमें सबसे बढ़िया है कपास के लिए अच्छी मृदा मानी जाती है, कपास के लिए काली मृदा। इसके अलावा थर्ड इंपॉर्टेंस, इसमें जो क्रैकिंग कैपेसिटी है, क्रैकिंग मतलब तड़कना या चटकना, वो ज्यादा पाई जाती है किस soil में? ब्लैक soil में। ये क्वेश्चन आपके अभी आया है किसमें? JET 2020 के अंदर आया है, याद रखोगे। ये तीनों चीजें आप याद रखोगे। इसके अलावा कहां कहां पर पाई जाती है? तो बहुत आसान है, कोटा व उदयपुर, कोटा व उदयपुर खंड में यह मृदा पाई जाती है। तो कोटा और उदयपुर में खंड में पाई जाती है कौन सी? काली मृदा। याद रखोगे, ये क्वेश्चन पहले आ चुका है। कोटा व उदयपुर खंड में कौन सी मृदाएं पाई जाती है? तो काली मृदा पाई जाती है, याद रखोगे। और काली मृदा भी उपजाऊ मृदा होती है क्योंकि इसमें कपास की खेती हम कर रहे हैं, लेकिन सबसे बढ़िया मिट्टी दोमट मृदा है। तो ये हमारी कितनी मृदाएं हो गई? ये हमारी हो गई यहाँ पर छह मृदाएं। आगे बढ़ते हैं, पांचवी मृदा की बात करते हैं। पांचवी मृदा, पांचवी नहीं छह हो गई ना, सातवीं मृदा की बात करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगली मृदा डालो। अगली मृदा कौन सी डालोगे भाई? सातवें नंबर पे कौन सी आएगी बोलो? सातवें नंबर पे देखो वहां पर लाल व काली मिश्रित, सातवें नंबर पे, सातवें नंबर पे आएगी लाल व काली, लाल व काली, काली मिश्रित। इंग्लिश में क्या बोलोगे भाई? इंग्लिश कम है थोड़ी मेरी, बताओ। इसको बोलेंगे red and black mixed soil, mixed soil. Important क्या है? काली मृदा है, लाल मृदा है, तो कपास वगैरह गेहूं वगैरह की खेती की जा सकती है, ठीक है। कौन कौन से जिलों में? तो जिले वहीं लिखे हुए हैं मैंने। भीलवाड़ा में कुछ भाग भीलवाड़ा में पाई जाएगी, कुछ भाग आपके उदयपुर में है, उदयपुर में है, और कुछ भाग आपके गढ़गढ़ चित्तौड़ में है, चित्तौड़गढ़ में है। इसके अलावा डूंगरपुर में है, डूंगरपुर में व बांसवाड़ा में, व बांसवाड़ा में ये मृदा पाई जाती है। तो पांच जिलों के कुछ भागों में मृदा पाई जाती है, भीलवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़, डूंगरपुर व बांसवाड़ा। अब देखो यार, ये है लाल और ये है काला, इन दोनों का क्या कनेक्शन है? तो कनेक्शन कुछ भी नहीं है। देखो जो मालवा पठार है, कौन सा पठार? मालवा पठार, इसकी जो मृदा है वो कैसी है? काली है। कैसी है? काली है। और जो हमारा अरावली पर्वत है, अरावली पर्वत, ठीक है, दक्षिणी, दक्षिणी अरावली पर्वत की बात कर रहा हूं, दक्षिणी अरावली पर्वत, वहां की मृदा है लाल। अब ये दोनों आके क्या हो जाती है? मिक्स हो जाती है। क्या हो जाती है? मिक्स। और किसका निर्माण करती है? लाल व काली मिक्स मृदा का। तो दोनों रंग इसके अंदर पाए जाते हैं। तो याद रखना, मालवा पठार व दक्षिण अरावली पर्वत दोनों की मृदाओं के मिलने से इस मृदा का निर्माण होता है। इसके अंदर कपास व गेहूं आदि की खेती की जा सकती है। तो ये कितनी मृदाएं हो गई बोलो? सात मृदाएं हो गई। लास्ट मृदा एक और है, वो कौन सी है? भूरी रेतीली कच्छारी मृदा है। तो बिल्कुल हेडिंग डाल लो, लास्ट मृदा हेडिंग डालो, भूरी रेतीली कच्छारी मृदा। और बहुत आसान है, जिसमें हमारी टोटल आठ मृदाएं कंप्लीट हो जाएगी। तो देखते हैं भाई, अगली मृदा हमारे पास आती है एट नंबर पे। कौन से नंबर पे आती है? एट नंबर पे। नाम बोलो भाई, जल्दी नाम बोलो। भूरी ओ भूरी रेतीली व खच्छारी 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 मृदा। इंग्लिश में क्या बोलेंगे? बहुत आसान है। भूरी को बोलेंगे ब्राउन, रेतीली को बोलेंगे सैंडी एंड खच्चारी मतलब दोमट मतलब लोमी, लॉम soil. क्या नाम हो गया इसका? नाम हो गया ब्राउन सैंडी लोम soil हो गया। अब कहां पर पाई जाती है? तो देखो इधर यार, श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ आपको दिखाई दे रहा है, बट इसके अलावा थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना है। दिमाग क्या लगाना है कि जो अलवर है, अलवर पे इस तरीके से लाइन बना लो और एक भरतपुर पे भी इस तरीके से लाइन बना लो और यहां पर भी इस तरीके से लाइन बना लो। अब आपको समझ में आया होगा कि कहां कहां पर है, चार जिलों के अंदर है। तो लिखो यार, अलवर में है, किसमें है? अलवर में है, भरतपुर में है, इसके अलावा उत्तरी भाग गंगानगर और हनुमानगढ़ में, उत्तरी भाग, उत्तरी भाग गंगानगर, गंगानगर व हनुमान, हनुमानगढ़ जिलों में ये पाई जाती है। खेती किसकी कर सकते हैं? तो कपास व गेहूं की खेती की जाती है। क्यों? क्योंकि बेटा ये नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मृदा है। किसके द्वारा? नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मृदा है। तो कितनी मृदाएं हो गई हमारी? आठ मृदाएं हमने बिल्कुल अच्छे से पढ़ ली और हमें ज्ञान हो गया है आपनों राजस्थान की माटी का कि यहां पर आठ प्रकार की माटी पाई जाती है, मतलब आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है। कौन कौन सी, एक बार वापस से रिवाइज करवा रहा हूं, फटाफट देख लेना। रेतीली मृदा, भूरी रेतीली, लाल पीली मृदा, लाल लोमी मृदा, चार मृदा इधर याद करो। पांचवें नंबर पे हमारे पास आती है दोमट या कच्चारी, सबसे अच्छी है खेती के लिए। सिक्स नंबर पे काली मृदा, क्रैकिंग कैपेसिटी ज्यादा है, कोटा डिवीजन और उदयपुर में पाई जाती है। इसके अलावा लाल व काली मालवा और अरावली के दक्षिण की वजह से मिक्स हो गई और किसका निर्माण हुआ? लाल व काली का हुआ। भीलवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़, डूंगरपुर व बांसवाड़ा में पाई जाती है। लास्ट आती है भूरी रेतीली खच्चारी मृदा। मतलब यार पांच मिनट का काम है, एक बार आप इन सबको नोट करें, अच्छे तरीके से अपने माइंड में छाप ले, आपको अच्छे से याद हो जाएगी। I hope आपको ये वीडियो बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है तो आप मुझे चैट के माध्यम से बता सकते हैं, आपको आंसर जरूर दिया जाएगा। इसे टॉपिक बहुत आसान है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, बट जो भी बनते हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सभी को मेरा राम राम, नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद फ्रेंड, बाय बाय।